हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सभी? मैं सूरज यादव आपके अपने ही YouTube channel study mega point में आपका बहुत बहुत स्वागत करता हूं। दोस्तों आज का जो लेक्चर होने वाला है, लेक्चर होगा फोर, इसमें हम आपको Digital Electronics बता रहे थे। ठीक है मेरे दोस्तों, यह जो लेक्चर होगा ये थर्ड सेमेस्टर वालों के लिए होगा। किसके लिए होगा मेरे दोस्तों? थर्ड सेमेस्टर वालों के लिए। तो थर्ड सेमेस्टर वालों के लिए चैप्टर टू चल रहा है Logic gate. ठीक है मेरे दोस्तों, अगर आपने इसके पहले का लेक्चर नहीं देखा है तो प्लीज़ उन लेक्चर को देख लीजिए, क्योंकि इस चैप्टर से आपको पाँच नंबर का क्वेश्चन आने वाला है। ठीक है मेरे दोस्तों, तो आपको इस चैप्टर से पाँच नंबर का क्वेश्चन आने वाला है, तो आपको इस पाँच नंबर को गंवाना नहीं मेरे दोस्तों, आपको इस पाँच नंबर को लेना है। तो कैसे लेंगे आप इन सभी चीज़ों को आप एक बार रिवाइज करिए, एक बार सारी चीज़ों को लिख लीजिए, उसके बाद आपको पाँच नंबर मिल जाएगा। ठीक है मेरे दोस्तों, ऐसे ही नहीं मिलेगा मेरे दोस्तों, थोड़ा मेहनत करना पड़ेगा आपको, तो आप जरूर मेहनत करिए। ठीक है, तो यहाँ पे देखेंगे X OR gate. X OR gate क्या होता है मेरे दोस्तों, इसको आज जानेंगे। एक्स और गेट को एक्सक्लूसिव और गेट या एक्स और या एक्स और गेट कहते हैं। ठीक है, यहाँ पे ई एक्स, ई एक्स और है, यहाँ पे क्या है, एक्स है, बस एक्स और गेट कहते हैं। इन सभी चीजों को ध्यान में रखना है। एक्स और गेट में दो या दो से अधिक इनपुट होते हैं। कितने इनपुट होते हैं? दो, दो हो सकते हैं, दो से अधिक भी हो सकते हैं, तथा एक ही आउटपुट होता है। तो मेरे दोस्तों अभी हमने क्या बताया इसमें कि जो हमारा एक्स और गेट होगा उसमें दो या दो से अधिक इनपुट होते हैं तथा आउटपुट हमारा एक होता है। ठीक है मेरे दोस्तों, सिंबल आपको दिख रहा है, सिंबल में आपको एक और गेट बनाना है, और गेट के आगे कुछ ऐसा कर देना है आपको। ऐसे करने के बाद यहाँ पे जो हमारा आउटपुट प्राप्त होगा ए प्लस ए, ए इसको क्या कहेंगे, ए एक्स और बी कहेंगे। क्या कहेंगे? ए एक्स और बी कहेंगे। बुलियन इक्वेशन की बात की जाए मेरे दोस्तों, तो बुलियन इक्वेशन भी आप देख लीजिए। बुलियन इक्वेशन यहाँ पे दिया गया है कि A, A, sorry, Y equal to A X OR B. A X OR B का मतलब क्या होगा मेरे दोस्तों, यहाँ पे थोड़ा देख लीजिए। ए बी का कॉम्प्लीमेंट प्लस ए का कॉम्प्लीमेंट इंटू बी। ठीक है, हमने क्या बताया आपको कि y equal to A X OR plus A X OR B, क्या बताया, ए एक्स और बी। तो ये क्या है, बुलियन इक्वेशन है। अगर हम इसी को क्या लिख सकते हैं, A into B complement plus A complement into B. ठीक है मेरे दोस्तों, इसी को हम ऐसा कुछ लिख सकते हैं कि नहीं लिख सकते। ठीक है, तो ए बराबर है, ए देखिए ए बराबर है इतने के, ए बराबर है इतने के। ठीक है मेरे दोस्तों, इन सभी चीजों को ध्यान में रखना है, कोई भी आ जाए तो आपको समझना है। ठीक है, आइए इसके ट्रूथ टेबल की बात कर लेते हैं हम। तो इसके ट्रूथ टेबल की बात करेंगे तो क्या हो सकता है, तो यहाँ पे ले लेते हैं हम zero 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 one one zero one one. ठीक है मेरे दोस्तों, तो यहाँ पे हमें समझना है, थोड़ी चीजों को समझना है कि जो हमारा आउटपुट है क्या है, A B plus A complement B.
ठीक है, तो आइए यहाँ पे देखते हैं, जीरो है इंटू बी क्या है, जीरो है, जीरो कॉम्प्लीमेंट वन होता है। यानी अगर हम प्लस यहाँ पे भी देख लेते हैं क्या है, ए की वैल्यू क्या है हमारी, जीरो का zero complement one into zero. अगर आपने गुणा सिखाया है हमने जो, तो जीरो का एक में गुणा करते हैं तो क्या होता है, जीरो प्लस जीरो हो जाता है। यानी हमारा आउटपुट क्या मिलेगा मेरे दोस्तों, जीरो मिलेगा। क्या मिलेगा, जीरो मिलेगा। उसी तरह आप इसको भी करेंगे तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, जीरो और वन की कंडीशन में हमारा होता है वन। ठीक है मेरे दोस्तों, और ये भी कंडीशन हमारी वन जीरो की कंडीशन क्या हो जाएगी, वन हो जाएगी। ठीक है, अगर इसमें हमारा दोनों, अब यहाँ पे देख लीजिए वन वन की कंडीशन में क्या हो जाएगा, जीरो हो जाएगा। तो आप लोगों को कुछ चीजें यहाँ पे समझ में आ गई होगी। इस, इस मेथड से आप इसको कर सकते हैं। ठीक है मेरे दोस्तों, इस मेथड से आपको कर सकते हैं। क्या कब कर सकते हैं, जब आपको बुलियन इक्वेशन याद हो मेरे दोस्तों। क्या हो, बुलियन इक्वेशन जब याद होगा आपको तो आप आउटपुट निकाल सकते हैं अपने से। ठीक है मेरे दोस्त, तो इसमें हमने आपको इतनी सारी चीजें बताई। अब आपको एक दिमाग लगाना छोटा सा कि हमारा आउटपुट कब लो हो रहा है, कब हाई हो रहा है। तो आपको यहाँ पे देख पा रहे हो, जब हमारा इनपुट, दोनों इनपुट क्या हो जाए, लो हो जाए, तो हमें आउटपुट क्या होगा, आउटपुट क्या होगा, लो प्राप्त होगा। और एक कंडीशन और है मेरे दोस्तों, यहाँ पे इसमें एक कंडीशन और है कि जब हमारा दोनों इनपुट सेम है, ठीक है, यहाँ पे यही चीजें ध्यान में रखनी है, जब हमारा दोनों इनपुट सेम होगा तो आउटपुट क्या होगा, जीरो प्राप्त होगा। यहाँ पे भी देख लीजिए सेम है तो आउटपुट क्या हो जाएगा, जीरो हो जाएगा। अगर हमारा एक इनपुट जीरो है, एक इनपुट वन है, तब हमारा वह आउटपुट क्या मिल जाएगा, हमें हाई मिलेगा। ठीक है, यहाँ पे वन है, जीरो है तो क्या मिलेगा, हाई मिलेगा। आइए देखते हैं थोड़ा क्या है मेरे दोस्तों, एक्स और गेट में जब दोनों इनपुट एक समान होंगे तो आउटपुट सदैव लो प्राप्त होगा। अन्य सभी परिस्थितियों में या अन्य सभी स्थिति, स्थितियों में आउटपुट हाई प्राप्त होता है। इतनी बातें जो यहाँ पे हमने बताया, यही चीज़ यहाँ पे लिखा है। तो मेरे दोस्तों इसमें आपको सारी चीज़ें हमने बता दिया। तो आज का जो लेक्चर था ये बहुत ही इंपॉर्टेंट था मेरे दोस्तों। आज का जो चैप्टर था समाप्त हुआ, चैप्टर टू समाप्त हुआ है आपका। क्या था, Logic gate था। Logic gate आज आपका समाप्त हुआ मेरे दोस्तों। इसके बाद हम आपको बताएंगे बुलियन इक्वेशन है शायद, सॉरी देखते हैं, बुलियन अलजेब्रा है मेरे दोस्तों। तो बुलियन अलजेब्रा आपको पढ़ना है, तो हमने यहाँ पे सारी चीज़ों को बता दिया। ठीक है मेरे दोस्तों, सारी चीज़ों को बता दिया। उसके बाद क्या है, Boolean, Boolean relation and their applications है, डिमॉर्गन्स थ्योरम है, के मैप, के मैप के मैप कह लीजिए या इसे करना आप मैप कर लीजिए। ठीक है, ये फोर वेरिएबल तक का आपको बताया जाएगा। ठीक है मेरे दोस्तों, इसमें आपको फोर वेरिएबल तक ही बताया जाएगा। ठीक है, चलिए अगले लेक्चर में आपको दिखाएंगे सारी चीज़ें। चलिए आज के लिए इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में। जय हिंद, जय भारत।